हेई अब्रीवान वल्कम पाक टू मैं चैनल यह वाचिंग हापी होम गोल्ज आशकरती हूं आप सबी अच्छे होंगे अपनी फैमली के साथ अच्छा टाइम स्पेंट कर रहे होंगे सो अभी बज़ रहे हैं शाम के चार और यहां मौसम बहुत खुशनमा हो रहा है और बहुत प्यारी सी हवा चल रही है तो मैंने अपने लिविंग रूम का स्लाइडर ओपन किया हुआ है मेरे फ्लाट की यही खासियत है कि हाँ हवा और सनलाइट की कभी कोई कमी नहीं रहती है क्रॉस वेंटिलेशन भी बहुत अच्छा है मेरे फ्लाट का पर्ट हवा से मुझे यही प्रॉब्लम है कि मुझे डस्टिंग बहुत करनी पड़ती है कर दोच्छा है से औरेस कि बाओंस कि धुभी आपसा कि इय hen never कि उनक अब अब वन इन copy चार मुए बारो स्कावताप। मौलक के लिए बाट निए बाट अ Ministries जरोह स्पी कर लिए हुआ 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 है हुआ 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 हु हुआ हुआ, हुआ हुआ, हुआ ह narrative कर दो कर दो कर दो से चारसे पांच उक pay you are not you are you I am so miseцы पांच boat प्रेको लिया है नी जैसे मैंने मैंब्र सॉल्ट चिरी पाॉडर और ग्र Lindsay पाउडर और अब मैंने इसे अठीसे मैश कर लिया है और इसमें जूमेशा निया तियार के थी उसको चुछ अधियो टाल दिया और फिंगर्स बनाने के लिए मैं एक-एक करके इन्हें शेप दे दूँगी इस तरीके से एक फिंगर जो है वो तयार हो गई है इसी तरीके से मैं बाकी सारे फिंगर्स को शेप दे के रेडी कर लूँगी दूसरी तरफ मैंने कड़ाय चढ़ा दि है तेल गरम हो गया है और मैने यहां थोड़ा सा मैदा लिया है Cyggy जो मेरा सूजी का जो गोल था थोड़ा पतला हो गया था हालाकी इसको मैं कभी यूज नहीं करती हूं आज वो सूजी थोड़ी सी पत्लियों गी थी तो मैं मैदा का यूज कर रही हूं अब एक-एक करके मैं फ्राइ करने के लिए डाल दूंगी फिंगर्ज और एकदम सिम करके मैं इन्हें फ्राइ करूंगी तो बहुत अच्छे से फ्राइ हो गए हैं तो मैंने कडाई से निकाल दिये हैं देखिए कितने अच्छा लग रहे हैं कितने टेम्टिंग लग रहे हैं ये और मैं इन्हें तीन चार बार पहले भी बना चुकी हूं तो मुझे पता है ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं बहुत क्रंची होते हैं और चाई के साथ तो बहुत ही मदा आ जाता है ने खाके तो मेरी चाई भी रेडी हो गई है और मेरे फिंगर्स भी रेडी हो गई हैं सर्फ करने के लिए तो चलिए शाम की चाई और स कर दो, जब को राफ जय कुछ कर दो, जब सकते हैं, जब वाल चाम हुआए, उब को दो जब दोगा ही को जब दोगते हैं को बाता हैं? झाल झाल इस वक्त हम सभी की सिचुएशन सेम है हम सभी अपने अपने घर पर हैं और खुद को विजी रखने के लिए पूरी कुश्च करते हैं बढ़ घर और फामली के साथ-साथ खुद के लिए पी टाइम निका लिए क्योंकि जब हम सभी इस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे न तब जिन्दगी तुकनी रखतार से दोड़ने लगेगी फिर से वही जॉब फिर से हस्बन का ओफिस बच्चो का स्कूल फिर से वही सब ये सुकून फिर नहीं मिलेगा तो भाया चीलो इस पल को अच्छे से उमीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये आज का व्लॉग पसंद आया हो अगर हाँ तो लाइक ज़रूर कीजेगा और जो फिरंज पहली बार मुझे देख रहे हैं वो मुझे जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इंस्टाग्राम पर मुझे जुणना ना भूले तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे तपते के लिए अपना ध्यान रखेगा तो आज के लिए पहली के लिए पहली बादेगा है झाल झाल